हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम food के बारे में पढ़ेंगे जो हमें क्या होते हैं, प्लांट से मिलते हैं। अब हम सबको पता है कि हमें food क्या होता है, प्लांट से और एनिमल से मिलता है। और हमें प्लांट से कौन-कौन सा food मिलता है? वेजिटेबल, फ्रूट, सीरियल्स, ये सारे क्या हैं, हमें प्लांट से मिलते हैं। अब हम सीरियल्स कौन-कौन से खाते हैं? वीट, राइस, माइज, ईटीसी, ये सारे क्या हैं, सीरियल्स हैं, मतलब अनाज है। कौन-कौन से? गेहूँ, चावल, मक्का, ये सारे क्या होते हैं, अनाज होते हैं। और हमें क्या मिलता है प्लांट से? पल्सेस मिलती हैं, मतलब दालें मिलती हैं। अब दालें कौन-कौन सी होती हैं? राजमा, बीन्स, ये सारी क्या है, दालें हैं। और हमें क्या मिलता है प्लांट से? वेजिटेबल्स भी मिलती है, जैसे कैरेट, कॉलीफ्लावर, पटेटो, टमाटो, ये सारी चीज़ें क्या है, वेजिटेबल्स हैं जो हम प्लांट से मिलती है और हम इसे क्या करते हैं, खाते हैं। और हमें क्या मिलता है, फ्रूट मिलता है। फ्रूट कौन-कौन से होते हैं? एप्पल, मैंगो, बनाना, ये सारे क्या हैं, फ्रूट्स हैं जो हमें किससे मिलते हैं, प्लांट से मिलते हैं। इसके अलावा हम क्या, हमें और क्या मिलता है? नट्स। नट्स भी तो हमें किससे होते हैं, प्लांट से मिलते हैं। नट्स कौन-कौन से होते हैं? पीनट, आमंड, कैशनट, ये सारे क्या हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं जो हमें किससे मिलते हैं, प्लांट से ही मिलते हैं। और हमें क्या मिलता है, ब्रेवेज मिलता है। ब्रेवेज कौन से होते हैं? टी, कॉफ़ी, ये सारे क्या हैं, ये भी सारे हमारे प्लांट प्रोडक्ट हैं जो हमें सारी चीज़ें किससे मिल रही हैं, प्लांट से मिलती हैं। इसके अलावा और हमें क्या-क्या मिलता है प्लांट से? कुकिंग ऑयल, कुकिंग ऑयल भी तो हमें प्लांट से मिल रहा है। मस्टर्ड, सनफ्लावर, ग्राउंडनट, ये सारे क्या होते हैं, हमें प्लांट से मिलने वाले प्रोडक्ट हैं, जिससे हम क्या करते हैं, इन सारी चीज़ों से तो अब सरसों है तो सरसों का तेल हमें कहाँ से मिलता है, सरसों से मिलता है। सनफ्लावर का तेल भी हमें कहाँ से मिलता है, सनफ्लावर से मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ों से हम क्या करते हैं, ऑयल निकालते हैं और इनका ऑयल हम किस में यूज़ करते हैं, कुकिंग में यूज़ करते हैं। अब हमें प्लांट से खाने की सारी चीज़ें मिल रही हैं, लेकिन हमें प्लांट से और भी क्या-क्या मिलता है? प्लांट से हमें medicine मिलती है। medicine कौन-कौन सी होती हैं, जैसे तुलसी, नीम, ये सारी क्या होती हैं, medicine होती हैं। ये भी हमें किससे मिलती हैं, प्लांट से मिलती हैं। और जो हमारी medicine बनती है उसमें भी क्या होता है, ये सारी चीज़ें यूज़ की जाती हैं। अब हमने देखा कि हमें प्लांट से खाने की, मतलब खाने का वाला सामान और medicine तो मिल रही है, लेकिन हमें प्लांट से और भी बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि कॉटन, जूट, फाइबर, ये सारी चीज़ें भी हमें किससे मिलती हैं, प्लांट से ही मिलती है। और हम इसे क्या करते हैं, अब कॉटन के कपड़े हम क्या करते हैं, पहनते हैं। तो ये हमारे कॉटन जो मिलता है वो किससे होता है, जो हम प्लांट से ही तो मिल रहा है हमें, और इसी से क्या होता है, हमारे कॉटन के कपड़े बनते हैं।
अब हमारे कपड़े भी जो हैं वो किससे बनते हैं? कॉटन से मिल रहे हैं। फाइबर, जूट होता है, जूट भी हमें किस, जूट क्या करते हैं, जूट से भी क्या होते हैं, जूट के बैग बनाए जाते हैं। और फाइबर भी हमें किससे मिलता है? प्लांट से मिल रहा है। ये तो हम देख रहे हैं कि हमें खाने की सामान, फिर हमारी मेडिसिन्स, फिर पहनने के लिए भी ये हमें साइज किससे मिल रहे हैं? प्लांट से मिल रहे हैं। और प्लांट से और क्या क्या बनाया जाता है? प्लांट से हम परफ्यूम भी बनाते हैं। रोज़ प्ला रोज़ से के प्लांट से, जैस्मिन के प्लांट से क्या बनता है? परफ्यूम बनता है। और प्लांट से हमें क्या मिल रहा है? परफ्यूम भी मिल रहा है। और और भी हमें बहुत सी चीज़ें मिलती हैं। और क्या मिलता है हमें? प्लांट से रबर मिलता है। रबर का प्लांट होता है, उससे हम क्या क्या बनाते हैं? टायर, इरेजर और रबर के सामान हम किससे बनाते हैं? रबर से बनाते हैं। जो रबर हमें कहाँ से मिलता है? प्लांट से मिलता है। अब प्लांट से तो ये सारा सामान भी मिल रहा है। अब हमारे घर का फर्नीचर जो बनता है, बेड, टेबल, चेयर, ये सारी चीज़ें किससे बनती हैं? प्लांट के उससे ही बनती है ना, प्लांट की ट्रीज से बन रही हैं। पेपर, ग्लू, ये सारी चीज़ें किससे बनती हैं? प्लांट के प्रोडक्ट से ही बनती हैं। और plants क्या करती है? जो plants क्या है, एनिमल्स और बर्ड का shelter भी है। अब देखा होगा बर्ड्स कहाँ रहती हैं? पेड़ों पे ही तो रहती हैं। एनिमल्स भी, मंकी देखा कभी, वो कहाँ रहता है? पेड़ों पे रहता है। तो प्लांट क्या है? वो बर्ड का, बर्ड्स का और एनिमल्स का क्या है? shelter भी है, मतलब घर भी है। और सबसे बड़ी चीज़, प्लांट से हमें और क्या मिलता है? Oxygen, जिससे क्या रहते हैं, सारे लिविंग थिंग्स जिंदा रह सकते हैं। तो प्लांट हमारे लिए क्या हुआ, बहुत ज़्यादा कैसा है, यूज़फुल है। प्लांट से हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। प्लांट हमारे लिए बहुत यूज़फुल है।